मेरे हाथ में अस्पताल का वो बिल है या ये कहे वो दस्तावेस है जिसमें मुसीबत के दौर में होने वाली मुनाफिक होरी की कड़िवी सच्चाई लिखी हुई है यह हम बात कर रहे है ठाने के एक प्राइवेट अस्पताल के बारे में जहां पर सरकारी निर्देशों की धग्या उडाती हुए मरीजों से जादा के पैसे वो वसू ले जा रहे है नमस्कार मैं हूर रौना कुकड़े और इस वीडियो में हम मैं आपको कहानी बताने की कोशिश करूंगा जो कोरोना पॉजिटिव मरीजों के साथ ठाने के प्राइवेट अस्पतालों में देखने को मिल रही है यह बिल एक कोरोना पॉजिटिव मरीज का है जो ठाने के वेदानत अस्पताल में हिलाज के लिए भरती हुए थे असल मुंबई और ठाने के सरकारी अस्पतालों के हालत इतनी खराब है कि कई जगाओं पर हाउसफुल के बोर्ड जो है वो लटकते हुए दिखाई दे रहे इतना ही नहीं तो कई बार इस तरह के वीडियो भी सोशल मेडिया में सामने आ चुके कि एक बेड पर दो-दो बर चीजों को रहना पड़ रहा है लियाजा इसी बात को ध्यान में रखते हुए इस वेक्ती ने ये तैय किया कि प्राइवेट अस्पताल में और खास्तोर से जो अच्छे अस्पताल है वहां पर अपना इलाज जो है वो कराय जाए इसके लिए वो वेदान्त अस्पताल में भरती हुआ और तेरा दिन के बाद जब अस्पताल से उसकी छुट्टी होने का मौका आया तब उसे जो अस्पताल ने बिल थमाया उसको देखकर उसके होश उड़ गए क्योंकि बिल जो था वो दो लाख रुपे के उपर था इंशुरेंस होने की वज़े से एक लाख तक क बिल को देखा तो उसे पता चला कि जिस तरह की बात बिल में लिखी हुई है उसमें साफ तोर पर कहा गया है कि आईसोलेशन बैट के नाम पर 6,000 रुपे जो है वो उसे चार्ज किया यानि तेरा दिन के 78,000 रुपे उस मरीज की तरफ से अस्पताल ने लिये है लेकिन जब उसने सरकारी आदेश को देखा तो ट्विंस बैट जिस पर वो मरीज भरती हुआ था उस ट्विंस बैट का सरकारी रेट जो है वो 5,000 रुपे है याने कुल मिला कर अगर देखे तो 13 दिन के 13,000 रुपे जादा इस मरीज से अस्पताल ने ले लिये है और मरीज का ये भी द तारा की गैडलाएंस का पालन जो है वो सरकार की अस्पताल जो है वो कर रही है मुखे तोर पर अनका एकना एक है कि worlds पर यही। कहने महानरपालिक और रहे हैं जो महात्मा जोतिरों कुले योजना के तहत यहां पर भरती होते हैं युका पेमेंट उस योजना के तहत किया जाता है और दूसरा जो cash payment वाले मरीज जहां पर भरती हो रहे हैं उन पर ठाने महानगर पाली का आयुक्त ने जो guidelines दिये उनके हिसाब से पैमेंट जो है वो लिया जा रहा है और तीसरी category है insurance payment की अगर कोई कोरोना positive मरीज जिसका insurance है तो insurance companies की जिस तरह की guidelines है और उनसे जिस तरह से tie up है उसी तरह से charge जो है इन मरीजों को किया जा रहा है यह अस्पताल का जबाब है लेकिन मुख्य तो अगर देखे तो ठाने महानगर पाली का आयुक्त ने जिस तरह से आदेश जारी किया है उसमें insurance company का किसी भी तरह का कोई जिक्र नहीं है तो कुल मिला कर अगर देखे तो जो अस्पताल है वो भले यह कह रहे हो कि सरकारी guidelines का पालन करते हुए दिख रहे है लेकिन हकीकत में ऐसा होता हुआ दिख नहीं रहा है बहामारी के इस दौर पर कोर्णा वारियर्स की भूमिका अपने गाव की तरफ पैदल ही निकल पड़ रहा है और उसके पास पास नहीं है तो उसे पुलिस गिरफतार कर रही है और उस पर जो है मामले दर्च के जा रहे है ऐसे में सवाल यह उठ रहा है कि अगर सरकारी निर्दोशों की धजिया कुछ अस्पताल जो है वो उड़ा